Yes guys, तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ट्वेल्थ साइंस वाले स्टूडेंट के लिए Chemistry का पेपर बहुत ही वायरल चल रहा है, जो कि मॉडल क्वेश्चन पेपर है फॉर बोर्ड एग्जाम 2024। यस गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर रहने वाला है और यहाँ पर जो क्वेश्चन हम देखने वाले हैं उसका विथ सोल्यूशन आपको यहाँ पर दे रखा है और साथ में आपको मार्किंग स्कीम जो आपका ओवरऑल कितने, अ, ओवरऑल क्वेश्चन रहने वाले हैं, कितने क्वेश्चन को कितने मार्क्स और आपको, अ, दो मार्क्स के लिए कितना लिखना है, चार मार्क्स के लिए कितना लिखना है, साथ में प्रेजेंटेशन किस प्रकार करना है, सब कुछ दिया है। साथ में आप देखिए यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन है सेक्शन वाइज और उसके बाद आपको क्या कुछ यहाँ पर ओवरऑल ध्यान रखना है, फिगर आपको यहाँ पर ओवरऑल किस टाइप मार्क देने वाली है, साथ में एमसीक्यू आपको ओवरऑल आंसर में किस प्रकार लिखना है, साथ में आपको डायग्राम ओवरऑल सब कुछ यहाँ पर इंफॉर्मेशन दिया है और कैलकुलेटर का यूज़ आप नहीं कर सकते, बट आपको यहाँ पर अगर आप लॉक टेबल है तो लॉक टेबल आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ओवरऑल देखिए आपको सेक्शन वाइज यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन दिया है। साथ में मैं आपको दिखा दूँ थर्टी फोर पेजेस का पीडीएफ है, ठीक है, और नवनीत का है। ओवरऑल बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही वायरल चल रहा था, तो सोचा आप सभी को यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन बता दूँ, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन टिक मार्क कर लेना है। साथ में यहाँ पर आंसर वाला पीडीएफ सबसे पहले देख लेते हैं। तो आप देखिए सोल्यूशन देख रखा है यहाँ पर और किस टाइप आपको पेपर प्रेजेंटेशन करना है। आप देखिए सेक्शन ए आपने इस प्रकार लिख दिया, फिर आपको जो नोट है यहाँ पर यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि आपको क्या कुछ करना है सब कुछ यहाँ पर आपको इस नोट के माध्यम से बताया जाता है, जो कि यह आपको पढ़ लेना है। साथ में आप देखिए यहाँ पर मार्क्स के लिए किस टाइप उन्होंने यहाँ पर ओवरऑल प्रेजेंटेशन किया है, डायरेक्टली आंसर लिखे हैं, यानी कि ओवरऑल यहाँ पर देखिए दस एमसीक्यू यहाँ पर है, तो यह भी एमसीक्यू आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, यानी कि पूरा पेपर इंपॉर्टेंट है। साथ में आप देखिए यहाँ पर मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया है, the functions of salt bridge, salt bridge के फंक्शन पूछे गए थे, बस दो फंक्शन लिखे हैं और एक फंक्शन के लिए लगभग हाफ मार्क्स और दूसरे के लिए हाफ मार्क्स हो गया आपका एक मार्क्स। तो इसी प्रकार आपको पेपर प्रेजेंटेशन करना है, पूरा पेपर देखने वाले हैं, don't worry. साथ में आपको टिक मार्क्स भी करके देने वाले हैं कुछ क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं इस बार बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए। सो don't worry, passing तो आपकी ऐसी ही निकल कर आएगी। बट बात करूँ यहाँ पर आउट ऑफ मार्क्स वाले स्टूडेंट की, जिनको यहाँ पर बहुत अच्छे मार्क्स लाना है ओवरऑल, उनके लिए तो ये पेपर बहुत ही कारगर रहने वाला है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, वो सबसे पहले आप इसी पेपर में पढ़ लीजिए, मतलब वहाँ पर आपको यानी कि पता होना चाहिए कि हाँ इंस्ट्रक्शन में यह होता है। आप देखिए figures to right indicate full marks, साथ में यहाँ पर start each section on a new page, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको हर एक सेक्शन को न्यू पेज पर, अ, स्टार्ट करना है। उसके बाद देखिए for each MCQ the correct answer must be written along with alphabets, तो आपको अल्फाबेट यही यूज़ करना है, ना कि वन टू थ्री फोर। तो आपको जो अल्फाबेट है वो स्मॉल दिए है तो स्मॉल यूज़ करिएगा, कैपिटल दिए है तो कैपिटल यूज़ करिएगा। साथ में देखिए पाँच नंबर वाला evaluation of each MCQ would be done for the first attempt only. Yes, आप ओनली जब फर्स्ट अटेम्प्ट करते हो आप एमसीक्यू का आंसर लिख दिए। फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलूँगा यहाँ पर क्वेश्चन, अ, ओवरऑल फर्स्ट में आपको चार पाँच दस कुछ भी एमसीक्यू हो तो आपको फर्स्ट एमसीक्यू का आंसर आपने ए लिख दिया, बट ए के बाद आपने यहाँ पर आंसर लिख दिया, फिर आप यहाँ पर मैं तो कहूँगा इरेज मत करिए, ठीक है। तो आप ऐसे करिए, अगर आपको एक्यूरेटली पता है, ठीक है, तो आप लिख दीजिए, बट अगर आप चेंज करना चाहते हो या फिर आपको ओवरऑल एक्यूरेटली पता नहीं है, लास्ट में आप लिखेंगे तो उसे ऐसे ही छोड़ दीजिए, लास्ट में अटेम्प्ट करिए। Evaluation of each MCQ would be done for the first time only. उसके बाद देखिए draw neat label diagram and write Balance chemical equation wherever necessary. Yes, आप देखिए आपको आ, कुछ ऐसे भी क्वेश्चन मिलने वाले हैं डायग्राम, तो आपको ओवरऑल बहुत सारे क्वेश्चन है जो कि मार्क्स देकर जाने वाले हैं और ईजी क्वेश्चन आता है। So so don't worry. But आप देखिए आपको क्या बोला है, अगर यहाँ पर केमिकल इक्वेशंस अगर उसमें चाहिए तो आपको लिखना ही है, और पता है फिजिक्स में भी बहुत सारे आते हैं, सो don't worry, आपको मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद देखिए use log table is necessary, मैंने कहा है आपको लॉग टेबल आपको ओवरऑल यूज़ करने के लिए मिलता है, बोर्ड वाले देते हैं आपको, पेजेस देते हैं या फिर लॉग टेबल ही रख देते हैं। बट लॉग टेबल में आपको पता है अदर जैसे कि बहुत सारे फार्मूलाज होते हैं, देन वन आपको इसीलिए कुछ पेजेस बोर्ड माध्यम द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं, वही पेजेस आपको मिलेंगे। साथ में आप अपना लॉग टेबल लेके जाइए, अगर कुछ सेंटर ऐसा है कि भाई साहब लॉग टेबल यूज़ करने दे रहे हैं और वहाँ पर नहीं आया तो आप अपना भी यूज़ कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं होगा, बट रेयरली हो सकता है। सो आप अपने अपने से प्रिपेयर होकर जाइए, लॉग टेबल खुद का लेकर जाइए बड़ा वाला। चलिए सेक्शन ए में देखिए यहाँ पर आपको ओवरऑल 10 एमसीक्यू यहाँ पर दे रखे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पैटर्न समझ लीजिएगा 2024 का, और मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन भी देख लीजिएगा चैप्टर वाइज कितना है, जो कि आपको WhatsApp Group पे, टेलीग्राम ग्रुप पे मैंने डाल दिया है, ठीक है। सो don't worry, आप वह देख लीजिएगा। और हर एक स्टूडेंट को WhatsApp Group ज्वाइन करना है, और पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप या फिर WhatsApp Group दोनों में से कोई भी ज्वाइन कर सकते हो, बट मस्ट रहेगा कि आप दोनों भी ज्वाइन कर लीजिए। अब देखिए सेक्शन ए ओवरऑल आपको लगभग यहाँ पर 10 एमसीक्यू मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर ओवरऑल एमसीक्यू किस टाइप रहते हैं, ये 10 के 10 एमसीक्यू आपको रट लेने हैं। एक बार आप ओवरऑल देख लेंगे तो भी आपको याद आ जाएंगे। सो आप एक बार ज़रूर एमसीक्यू पढ़ लीजिएगा। हम ओनली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए question two, answer the following question. अब देखिए write any two function of salt bridge, इसे आप टिक मार्क करके रखिएगा। अगर सॉल्ट ब्रिज रिलेटेड आपको कुछ फंक्शंस, उसके बाद ओवरऑल कुछ भी पूछता है सॉल्ट ब्रिज रिगार्डेड, तो आपको लिखना आना चाहिए। वो दोनों फंक्शन आप पढ़ लीजिएगा, जो आंसर पीडीएफ वाले में आपको मिल जाएगा। नीचे आपको पता है मैंने दिखाया आपको। फिर आप देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सेकंड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, थर्ड क्वेश्चन को छोड़ दीजिए। उसके बाद देखिए what is an isolated system, ये ओनली डेफिनेशन आ सकता है आपको, तो एक बार पढ़ लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर देखिए what type of intermolecular force lead to high density polymer. Yes, intermolecular intramolecular दोनों ओवरऑल आपको ओवरऑल पता होना चाहिए, डिफरेंस पता होना चाहिए, वो दोनों पढ़ लीजिएगा, फॉर डेफिनेशन आपको आ सकता है। Write the probable electronic configuration of, yes, electronic configuration निकालने के लिए आपको आता है। यहाँ पर क्रोमियम का पूछा है, कोई और पूछा जाएगा आपको। तो जैसे कि मैंने कहा है आपको मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देने वाला हूँ। सो आप बोर्ड प्रीवियस ईयर जितने भी ओवरऑल पेपर हुए हैं 2021 से लेकर 2023 तक, यहाँ पर आपको सब कुछ क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और उसमें भी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो आपको A1Academy प्रोवाइड करे, करेगा, यानी कि मैं ही प्रोवाइड करूँगा। सो don't worry, आपको बहुत जल्द वह भी मिलने वाला है। और मैंने आ, मेरे ओवरऑल चैनल पर A1Academy पर बाकी अदर पीडीएफ जैसे कि फिजिक्स के साथ साथ आपका केमिस्ट्री, केमिस्ट्री के साथ आपका ओवरऑल यहाँ पर बायोलॉजी, मैथ का भी डाला है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसे आप इंग्लिश और मराठी इसको छोड़ ही नहीं सकते, तो इसको आप इतना अच्छा अटेम्प्ट पेपर करिए, आपको आउट ऑफ मार्क्स के अगल बगल भी मार्क्स मिल गए, सो आपका ओवरऑल यहाँ पर बल्ले बल्ले है। मतलब आपका जो परसेंटेज यहाँ पर बढ़ने वाला है यह बढ़ेगा आपका मराठी जो आपका लोकल लैंग्वेज होगा, और उसके बाद आपका यहाँ पर मराठी के साथ साथ इंग्लिश पेपर, ठीक है। तो वो दो पेपर आप पैटर्न सही समझ लीजिए, एक दो पेपर सॉल्व करिए, ओनली ओवरलुक करिए, एक घंटे में आपका ओवरऑल काम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो जैसे मैंने कहा है आपको ओवरऑल यह जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ आपको वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन पूछा गया है, ठीक है, इसे मत देखिएगा। उसके बाद आपको कुछ यहाँ पर नेम ऑफ द आइसोमर पूछा है, उसे भी मत देखिएगा। अब आते हैं सेक्शन बी, ठीक है। सेक्शन बी देखिए, अटेम्प्ट एनी एट, आपको एट यहाँ पर अटेम्प्ट करना है, एक क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए। सबसे पहले देखिए व्हाट हैपन्स व्हेन, इस टाइप आपको क्वेश्चन बन सकता है। व्हाट हैपन व्हेन, यहाँ पर देखिए lead sulphide react with ozone, nitric oxide react with ozone. Yes, ये दो, दो जो क्वेश्चन है एक एक मार्क्स के लिए, ये देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए write the sequence of the complementary strand for the following segment of DNA molecule. Yes guys, इस टाइप भी क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है, तो यह भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। राउल्ट्स लॉ रिलेटेड क्वेश्चन हर बार आता है, इस बार भी देखिए आपको राउल्ट्स लॉ रिलेटेड जो क्वेश्चन है आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो using Raoult's law show that delta P is equal to X two P zero, where P zero is vapour pressure of a solvent and X two is the mole fraction of solute. Yes, तो आपको ओवरऑल यूजिंग राउल्ट्स लॉ यह ओवरऑल आपको सॉल्व करना है। देखिए write electronic configuration, yes, of iron with oxidation state plus two and plus two and plus three, which is more stable and why. यह मोर स्टेबल क्यों है, आपको ओवरऑल यही अटेम्प्ट करना है। तो आपने ओवरऑल अगर लिख भी दिया, ओवरऑल जो यहाँ पर क्वेश्चन में आपको जो प्रोवाइड किया गया है वह भी लिख दिया तो एक मार्क्स आपको मिलता है। बट आपको उनको बताना है कि क्यों यह मोर स्टेबल है एंड वाई। आपने अगर लिख दिया प्रॉपरली तो दो मार्क्स मिलेंगे, नहीं तो आपने अटेम्प्ट करने की कोशिश भी की, कुछ इन्फॉर्मेशन लिख दी तो भी एक मार्क्स आपका पक्का है, तो अटेम्प्ट जरूर करिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर phenol is more acidic than, yes, इस टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है, phenol is more acidic than ethyl alcohol and explain करना है आपको। अगर आप एक्सप्लेनेशन में कुछ पॉइंट भी लिख देते हो खुद से, बट थोड़े आप ऑथेंटिक लिखते हो इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डेड, तो भी आपको हाफ मार्क्स दिया जाएगा। अगर आपको पता है तो आप पूरा अटेम्प्ट करिए। Derive an expression for maximum work, आपको डिराइव करने के लिए बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे और ये डिराइव वाले क्वेश्चन ज़्यादातर कहाँ से रिपीट होते हैं पता है क्या आपको? जो प्रीवियस ईयर वाला पीडीएफ में प्रोवाइड करने वाला हूँ एक, इसके बाद वही एक मैं वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें आपको 2021 मैंने बताया अब तक के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो टिक मार्क करके मिलेंगे। उसमें डिराइव के क्वेश्चन आप पूरे अटेम्प्ट करिएगा, पूरे देखिएगा, बिल्कुल रट लीजिएगा, तो आपको ओवरऑल लगभग या डिराइव जो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आते हैं आप हर बार देखिए दो से चार आपको क्वेश्चन डिराइव के मिलने वाले हैं, तो यह क्वेश्चन आपके लिए ज़्यादा मार्क्स कवर करते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर acetic acid is five percent ionise in its decimolar solution, calculate the dissociation constant of acid. इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, just overlook. Write a note on Hofmann's bromide bromamide degradation. Yes, इस क्वेश्चन को ज़रा ओवरलुक कर लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट देख लीजिएगा। Explain atom economy with suitable example. Yes guys, बहुत सारे क्वेश्चन आपको इस टाइप मिलेंगे कि थोड़ा एक्सप्लेन करना है और आपको एग्जाम्पल लिखना है। तो आप तो एग्जाम्पल रट चुके होंगे, बट आपको थोड़ा एक्सप्लेन करना आना चाहिए और एग्जाम्पल लिखना आना चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चन आपको सुटेबल एग्जाम आप एग्जाम्पल आपको देने होंगे, तो इस क्वेश्चन के लिए आप तैयार रहिए। What is standard cell potential for the reaction? Yes, इस टाइप रिएक्शन पूछे जाते हैं और आपको यहाँ पर standard cell, standard cell potential for the reaction लिखने को आता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थोड़ा आपको यहाँ पर जो स्टेटमेंट या फिर आपको थोड़ा यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ चेंजेस दिख जाएंगे, बट आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल आ सकता है रिएक्शन का कैलकुलेट करने के लिए और लिखने के लिए। देखिए डिस्टिंग्विश का क्वेश्चन भी आपको एक दो क्वेश्चन तो मिल ही जाते हैं, जैसे कि order and molecularity of the reaction. अब देखिए।
जैसे कि मैंने आपको कहा है डिस्टिंग्विश वाले क्वेश्चन, एक्सप्लेन वाले क्वेश्चन, डेफिनेशन वाले क्वेश्चन और उसके बाद आपके डिराइव वाले क्वेश्चन। यह जो क्वेश्चन अगर आपने प्रीवियस ईयर देख ले तो आधा पेपर आपका इसमें ही कवर हो जाएगा। तो यह जो क्वेश्चन है मैं आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में ज़रूर बताने वाला हूँ, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए what is the difference between a double salt and a coordination compound complex. Yes, distinguish and difference, यह क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों भी आप कर लीजिएगा। देखिए सेक्शन सी हमारा लग गया है जो कि 24 मार्क्स के लिए आता है। अटेम्प्ट एनी एट, आठ ही आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करना है, कुछ और सही क्वेश्चन दिया जाता है, ठीक है। और साथ में आप जो आपका यूनिट वाइज और आपका जो चैप्टर वाइज मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है वह ज़रूर देखिएगा। हायर वाले वेटेज को फर्स्ट उठाई उठाइएगा और वही देखिएगा। अब देखिए explain the variation of a molar conductivity with concentration for strong and weak electrolyte. थोड़ा इसके रिगार्डेड आप पढ़ लीजिएगा, strong and strong and weak electrolyte आपको डिफरेंस भी आ सकता है, बट मोलर कंडक्टिविटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसे भी आप देख लीजिएगा इन शॉर्ट में। अब देखिए आपको कुछ explain in trend of atomic, एक क्वेश्चन आप इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट करके रखिए कि आपको तीन मार्क्स के लिए इस टाइप क्वेश्चन आता है जिसमें आपको तीनों की डेफिनेशन लिखनी होती है। तो डेफिनेशन वाले अगर प्रीवियस ईयर के पूरे देख लिए, आपको स्मार्ट वर्क करना है, ना कि भोंदू की तरह लगभग बारह घंटे चौदह घंटे पढ़ रहे हैं आप, नहीं ऐसा नहीं करना। आपको ओनली डेली का अगर आप छः सात घंटे भी पढ़ते हो बट आप स्मार्ट वर्क कर रहे हो इसी टाइप, तो आपको इसका बहुत ही ओवरऑल एडवांटेज होने वाला है पेपर में। तो आप देखिए डेफिनेशन वाले सभी क्वेश्चन अगर कर लिए, एक बार पढ़ भी लिए तो आप भाई साहब उसमें लिख सकते हो, तो आप वही करिएगा, यह भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। What are the silent feature of, yes silent feature आपको थोड़ा यहाँ पर साइलेंट फीचर के साथ साथ देखिए इंपॉर्टेंस देना, आपको कुछ पॉइंट लिखने को आ सकते हैं। uh, तो आप इस टाइप जो क्वेश्चन होते हैं वह भी ज़रूर अटेम्प्ट करिएगा और रट लीजिएगा। इसको आपको ओवरऑल साइलेंट फीचर लिखना है। यहाँ पर देखिए वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, इस टाइप वाले क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। साथ में देखिए आपको एफ सी सी और सी सी पी, ओके, तो आपको what is the nature of cubic unit cell, इस टाइप क्वेश्चन आ सकता है, तो थोड़ा देख लीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट एक बार कैलकुलेट करके होता है तो देख लीजिए वैल्यूएशन डाल के। एक्सप्लेन द फॉलोइंग, ये देखिए तीन मार्क्स के लिए इतने बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे मिलने वाले हैं जो आप खुद लिख सकते हो। और एक आपको हंड्रेड परसेंट श्योर बात बताऊँ, पेपर कभी भी ब्रिलियंट स्टूडेंट को देखकर नहीं बनता, पेपर बनता है ओवरऑल मॉडरेट टू बिल्कुल लो लेवल के स्टूडेंट जो पासिंग निकाल सकते हैं या फिर ओवरऑल कगार पर है पासिंग के, उनको देखकर पेपर बनता है। तो आपको पेपर का लेवल भी पता होगा कि ओवरऑल बहुत वीक वाले क्वेश्चन आते हैं, फिर मॉडरेट वाले और फिर हार्ड वाले। तो इसका भी ओवरऑल एनालिसिस करिए आप कि कितना ओवरऑल वीक वाला आएगा, कितना मीडियम आएगा और कितना ज़्यादा स्टैंडर्ड यानी यानी कि हार्ड आएगा। तो इस टाइप भी क्वेश्चन होते हैं भाई साहब। तो ओवरऑल आपकी पासिंग तो यूँ ही निकल जाएगी अगर आप स्मार्ट करते हो तो वर्क, ओके। तो स्मार्ट वर्क करिएगा तो आपकी पासिंग को तो ओवरऑल ऐसे ही आप ओवरऑल उससे पीछा छुड़ा लोगे। यस, तो पासिंग की आप बिल्कुल ही अपने मन में शंका मत रखिए कि हाँ मेरी पासिंग होगी या फिर नहीं, ठीक है। तो जो जो मैंने कहा है वही करते जाइए। उसके बाद देखिए यहाँ पर लेविस एसिड, लेविस बेस और ले, Lewis acid, why is A L C L three is a Lewis acid, क्यों है, ठीक है। यस, इलेक्ट्रॉन गेन करता है, इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, इलेक्ट्रॉन डोनर है, ये सब कुछ आपको लिखना है। Why A L C L three is a Lewis acid, और इसका तो आप लिख सकते हो वाई वाई कैटायन, आपको थोड़ा डिफरेंस भी पता है तो आप इसका ओवरऑल आंसर एक्यूरेटली लिख सकते हो। गिव रीज़न, एक क्वेश्चन आपको रीज़न रिलेटेड भी देखने को मिलता है कि जैसे कि यहाँ पर halo arenes are less reactive than halo alkenes क्यों है, तो आप लिख सकते हो। कुछ भी पॉइंटेशन भी आपने इंडिकेट किया या फिर लिख दिया तो भी आपको एक मार्क्स मिलता है। मतलब आपको पेपर पूरा अटेम्प्ट करना है, ना कि क्वेश्चन नहीं आता है तो मैंने छोड़ दिया, कुछ ना कुछ लिखिए भाई साहब। देखिए आंसर द फॉलोइंग में आपको तीन इस टाइप क्वेश्चन लगभग ओवरऑल पूरे तीन तीन मार्क्स के लिए तीन से चार क्वेश्चन आपको दिखेंगे। तो what are the type of particle in the unit cells of crystalline solid and what are the intensive property, what is enthalpy of fusion, enthalpy, entropy, ये सब करके जाइए, डेफिनेशन पढ़ के जाइए, डिफाइन वाले क्वेश्चन को छोड़ना ही नहीं है। Describe the action of P C L three on ethanol, propan one ol and propan two ol, ठीक है। Describe the action of P C L three, देखिए सॉल्व करके पी सी एल थ्री का एक्शन क्या होता है इन सभी में। इस टाइप क्वेश्चन आपको मिलता है, रिएक्शन वाले तीन रिएक्शन तीन मार्क्स के लिए आएंगे, कोई भी आएंगे, इसका कुछ एक्यूरेट नहीं बताया जा सकता, बट आप यह करके जाइए। इथेनॉल वाला ज़्यादा से ज़्यादा आपको अल्डिहाइड, अल्कोहल इसी टाइप पूछा जाता है जो ईजी है, ठीक है। देन वन देखिए, explain the Stephen reaction with suitable S, Stephen reaction आप करके जाइए। तीन मार्क्स के लिए नहीं तो आपको ओवरऑल एक मार्क्स के लिए, या फिर ज़्यादा अगर हायर वेटेज है चैप्टर को तो यह आ सकता है, तो स्टीफन रिएक्शन पढ़ के जाइए। What are meant by diagrammatic paramagnetic properties, give one example of diamagnetic and paramagnetic transition metal and lanthanoid metal. Yes, most important question है, इसे ज़रूर पढ़िएगा, साथ में डिफरेंस भी देखिएगा, di, diamagnetic and paramagnetic transition related कुछ पढ़ के जाइएगा, आप ओवरऑल डिफ्रेंशिएट कर सकेंगे। In a first order reaction the concentration of reactant decrease from बीस मिली मोल, देन वन आपको कुछ यहाँ पर और वैल्यूएशन दिया है जैसे कि एट मिली मोल और in thirty eight minute what is the half life of reaction. Yes, half life आपको आ सकता है, हाफ लाइफ ऑफ रिएक्शन आपको निकालने के लिए आ सकता है, थोड़ा वैल्यू वैल्यूज चेंज होगा, but half life T T half आप ज़रूर देख के जाइएगा, साथ में टी हाफ के साथ साथ टी नाइन्टी अगर है पोर्शन में आपके तो वह भी देख के जाइएगा, दो में से कोई भी आपको तीन चार पाँच ओवरऑल मार्क्स के लिए आ सकता है। और बहुत सारे क्वेश्चन है जिसमें आपको ओवरऑल इस टाइप भी पूछा जा सकता है। देखिए, what is the shape of a complex in which the coordination number of central metal is four. Then one, write the reaction to prepare ethanamine from acetonitrile, what is the peptide bond. ठीक है, इसे छोड़ दीजिएगा, पेप्टाइड बॉन्ड का एक बार देख लीजिएगा, पेप्टाइड बॉन्ड एंड लिंकेज का डेफिनेशन या फिर इंट्रो। देखिए सेक्शन डी बहुत इंपॉर्टेंट है और जो स्टूडेंट यहाँ पर ओवरऑल पूरा पेपर देखेंगे उनका तो एडवांटेज होने ही वाला है, क्योंकि उनको पता होना चाहिए कि पेपर किस टाइप आता है और प्रेजेंटेशन किस टाइप करना है। तो आपको पूरा पेपर देखना है, मैं शॉर्ट में आपको प्रेजेंट प्रेजेंटेशन बोलूँगा, सो डोंट वरी, इसलिए पेपर पूरा देखिएगा। आप प्रेजेंटेशन देखिए, यस आप पता है मेरे को आपको पीडीएफ दे दिया तो आप पीडीएफ भी देख सकते हो, इतना बड़ा वीडियो देखने की क्या ज़रूरत है, बट वीडियो के अंदर अंदर जो आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है भाई साहब, उससे आपको एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, ठीक है, पॉजिटिव थॉट्स मिलते हैं, जिससे आप ओवरऑल पेपर में अच्छा करके आएंगे और पेपर को फोड़ के आएंगे, ठीक है ना। यस, देन वन देखिए यहाँ पर अटेम्प्ट एनी थ्री, तीन ही अटेम्प्ट करना है आपको। अरे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पैटर्न तो आप कहीं से भी देख लेंगे। अब देखिए इसमें आपको ओवरऑल क्या पूछा है, what direction the energy, then one इसे छोड़ दीजिए फर्स्ट क्वेश्चन को। Discuss S N one, S S N one S N two दोनों का मैकेनिज्म देख लीजिएगा। उसके साथ साथ एस एन टू में आपको देखिए methyl bromide using aqueous K O H, इसका ओवरऑल रिएक्शन प्रेजेंटेशन देख लीजिएगा।
तो आपका ट्वेंटी एटवा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एस एन वन के साथ साथ एस एन टू दोनों देखना है। Explain the oxidation state of halogen, yes important है, थोड़ा देख लीजिएगा। बी में आपको इस टाइप क्या पूछा है, इलेक्ट्रोड रिएक्शन, ये देख लीजिएगा। Explain the various sorry explain the variation in atomic और ionic radii of three D series element, yes yes यह भी क्वेश्चन देख लीजिएगा, शॉर्ट में आपको आंसर इसका। ओके, उसके बाद देखिए write a note on, yes note regarded भी क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो प्रीवियस ईयर वाला जो note regarded write a note या फिर डायग्रामेटिक जो क्वेश्चन बनते हैं वो पूरे करिएगा। अल्डोल कंडेंसेशन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is H P D, how it prepare and give it properties and uses. अब देखिए आपको क्या क्या पूछा है, जैसे कि what is H D P, अगर नहीं आता तो आप इसके प्रॉपर्टीज़ और कुछ ना कुछ तो प्रॉपर्टीज़ लिख सकते हो खुद से, या फिर यूज़ भी लिख सकते हो। How it prepare, अगर यह भी नहीं आता, यह आ रहा है तो यह लिख दीजिए, अगर अदर क्वेश्चन आपके अटेम्प्ट नहीं हो रहे तो ठीक है। उसके बाद देखिए टू में आपको name the scientist who discovered the S T M, okay, scanning tunnelling microscope. उसके बाद आपको ओवरऑल क्वेश्चन थ्री नहीं पूछा है, यानी कि दो क्वेश्चन पूछे आपको चार मार्क्स के लिए, मतलब दो मार्क्स ईच, ओके, दो मार्क्स दो मार्क्स, तो आपको ओवरऑल इसका अगर प्रॉपर्टीज लिख दिया तो भी एक मार्क्स मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर ओवरऑल आपको पूछा गया है नेम द साइंटिस्ट, साइंटिस्ट के लिए दो मार्क्स है भाई साहब, ठीक है। तो आप तो चलिए इन शॉर्ट में देख लेते हैं कि सोल्यूशन आपको किस प्रकार यहाँ पर लिखना है, पेपर किस प्रकार लिखना है, साथ में प्रेजेंटेशन किस प्रकार करना है। जैसे कि आपको हर एक सेक्शन न्यू पेज पर स्टार्ट करना है, उसके बाद जो भी नोट का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया है पेपर पीडीएफ में आंसर वाले, तो उसको आपको पढ़ लेना है। और प्रेजेंटेशन देखिए ऐसे ही तो करने वाले आप, सो डोंट वरी, बट पूरा पेपर आपको देखना है। देखिए दो मार्क्स ओवरऑल क्वेश्चन टू जो आपका एक एक मार्क्स के लिए half marks for one point, आप देखिए किस प्रकार लिखा हुआ है, ठीक है। ये पूरा पेपर आपको मिलने वाला है, सो डोंट वरी। देखिए आइसोलेटेड सिस्टम रिगार्डेड एक मार्क्स के लिए कितना लिखा है, बस यही करना है आपको। उसके बाद देखिए क्रोमियम और एक जैसे मैंने कहा है इस टाइप भी क्वेश्चन आता है आपको, इसे भी करिएगा। साथ में देखिए फार्मूला यूज़ करके ओवरऑल कैसा आंसर निकाला है। सेक्शन बी में देखिए दो मार्क्स के लिए कैसे ओवरऑल लिखा जाता है, तो आप देखिए यहाँ पर ओवरऑल दो मार्क्स के लिए ओनली यही जो पूछा गया है वही लिखा है, ज़्यादा ओवरऑल उसमें ऐड नहीं किया गया है। डीएनए मॉलिक्यूल क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। तो जैसे कि देख सकते हो दो मार्क्स के लिए कितना लिखा है, बस जितना पूछा गया है उतना ही लिखा जाता है। साथ में अगर देखिए आपको अगर कोई डायग्राम आता है तो आपको यहाँ पर और नाम का प्रेजेंटेशन ज़रूर करना है, ठीक है, इसके लिए मार्क्स होता है आपका। देन में देखिए उसके बाद आपको यहाँ पर ओवरऑल जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया है वह देख लीजिएगा, आपको पूरा पीडीएफ मिलने वाला है, सो डोंट वरी। हम देखेंगे ओनली सेक्शन फोर और कुछ ऐसे जो आपको देखिए डिफरेंशिएट या फिर आपको ऑर्डर और मॉलिकुलरिटी रिलेटेड किस प्रकार लिख सकते हो आप, बस आपको पॉइंटेशन बढ़ाना है, ठीक है। पॉइंट जैसे जैसे बढ़ाएंगे आप उतने ही मार्क्स आपके ओवरऑल दिखने वाले हैं। और उसको क्या करिए आप थोड़ा खुद के ओवरऑल पॉइंट ऐड करके थोड़ा ज़्यादा लिखने की कोशिश करिए, जो मार्क्स आपके ओवरऑल ओवरऑल ज़्यादा बढ़ेंगे। और सेक्शन बी और सी और डी को आपको वैसे ही करना है, थोड़ा पॉइंटेशन बढ़ाइएगा, ठीक है। बट एक और दो मार्क्स के लिए जितना पूछा है उतना सफिशिएंट है, वो उतने मार्क्स आपको मिलते हैं। जो भी डायग्राम है इस टाइप आप ओवरऑल उनको मार्क्स मिलने के लिए जो है ओवरऑल प्रेजेंटेशन करिएगा, थोड़ा आपको यहाँ पर एरो दिखा के उनका नाम लिख दीजिएगा, ज़्यादातर आप ओवरऑल यही करिएगा, ठीक है। तो उनको लगेगा कि हाँ कुछ ना कुछ तो आता है बंदे को, मार्क्स यानी कि मिल जाएंगे आपको। साथ में देखिए यहाँ पर दो मार्क्स तीन मार्क्स के लिए किस प्रकार लिखा जाता है और बिल्कुल ही पेपर आपको इसी प्रकार लिखना है। एकदम ओवरऑल मैं बोलूँगा आपको ज़्यादा ओवरऑल इतना पॉइंटेशन एक के साथ एक के साथ इतना नहीं करना। आपको क्या करना है, पॉइंटेशन अगर आप यहाँ पर पॉइंटेशन दे रहे हो तो बिल्कुल यहाँ पर एक पॉइंटेशन दो लाइन में, फिर एक लाइन छोड़ के सेकंड पॉइंटेशन करिएगा। अगर डायग्राम निकाल रहे हो तो आप पॉइंटेशन के बाद यानी कि जो भी आप पॉइंट लिख रहे हो थोड़ा स्पेस छोड़िएगा, स्पेस छोड़ने के बाद थोड़ा ज़्यादा ओवरऑल डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन करिएगा, थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर आप ओवरऑल डायग्राम बड़ी निकाल सकते हो, ठीक है। उससे आपका जो पेपर है आंसर लिखने का जो मेथड है वो हाईलाइट होगा। फिर देखिए जैसे कि ओवरऑल 21 वाला क्वेश्चन किस प्रकार लिखा है। यस, आपको मार्क्स प्रेजेंटेशन भी देखना है किस प्रकार किया है। देखिए एक जो उन्होंने यहाँ पर यानी कि रिएक्शन लिखी है एक मार्क्स प्रॉपर, दूसरी लिखी है प्रॉपर एक मार्क्स, तीसरी लिखी है प्रॉपर एक मार्क्स, बट उन्होंने प्रेजेंटेशन किया है। और आप ये लिख सकते हो भाई साहब, अगर आपको रिएक्शन लिखने को आ रही है तो ये सब आप लिख सकते हो, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद twenty three twenty four yes paper P D F हमारा यानी कि खलास होने वाला है, बट सेक्शन डी देखिएगा जो इंपॉर्टेंट है। बस आपको twenty seven to thirty one और आपको यानी थ्री अटैम्प्ट करना है। तो आप देखिए सबसे पहले कौन कौन सा क्वेश्चन आप लिख सकते हो, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन आपको आता है, और अगर आपको दो ही आ रहा है तो तीसरा कोई ना कोई आप लिख दीजिए, उसमें इन्फॉर्मेशन फिलअप कर दीजिए, बस यही करना है आपको। पेपर जो ज़्यादा मार्क्स के लिए क्वेश्चन होते हैं उनको बढ़ाना है, पॉइंटेशन बढ़ाना है, तो यही ध्यान में रखिएगा और इसी टाइप पेपर आपको लिखना है। तो आप देखिए फाइनली मैं आपको बता देता हूँ कि ये पेपर पीडीएफ आपको किस प्रकार डाउनलोड करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको टेंथ ट्वेल्थ बोर्ड कोई भी पेपर डाउनलोड करना है तो गूगल पे आइएगा, क्रोम पे आइएगा, सबसे पहले Zee news twenty four H dot com वाली वेबसाइट को विजिट करना है। आप देखिए जी आपको इस टाइप आइकन मिलेगा, डोंट वरी, आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ। साथ में WhatsApp Group को जरूर ज्वाइन करिएगा, टेलीग्राम को भी ज्वाइन करिएगा। WhatsApp Group में आपको हर एक अपडेट, कोई चेंजेस होता है या फिर वायरल पेपर हो जाता है, कोई क्वेश्चन मिल जाता है हमें तो हम आपको बताएंगे। सो डोंट वरी, आप WhatsApp Group को जरूर ज्वाइन करिएगा। सेकंड देखिए अपनी जॉब डॉट कॉम, अगर आपको वहाँ पर नहीं मिल रहा तो अपनी जॉब डॉट कॉम इस पर जाकर देखिए, इस पर भी ओवरऑल सभी paper P D F ten twelfth previous year P Y Q P D F, साथ में आपको मॉडल क्वेश्चन पेपर फॉर 2024 और बहुत ही कुछ यहाँ पर भी आने वाला है। सो डोंट वरी, आप दोनों वेबसाइट को विजिट कर लीजिएगा। और बात करूंगा मैं WhatsApp Group का, तो दोनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, टेलीग्राम को भी और WhatsApp Group को दोनों को ज्वाइन करना है। तो चलिए guys, all the best for your board exam. और हाँ, बाकी के पेपर भी ज़रूर देखिएगा, बाकी के पेपर भी आपको बहुत ही यहाँ पर ओवरऑल इंपॉर्टेंस देने वाले हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम 2024 में। साथ में क्वेश्चन आप टिकमा करके रखिएगा और पूरे पेपर जो है आपको इसी टाइप लिखने हैं। बिल्कुल ही यहाँ पर आप देखिए ओवरऑल कितना अच्छा प्रेजेंटेशन किया है, हैंडराइटिंग अच्छी हो और प्रेजेंटेशन अच्छा हो तो आपको मार्क्स देने वाला दे देता ही हुई, ठीक है। पूरा पेपर कोई भी रीड नहीं करता, तो आपको ओवरऑल सब कुछ पॉइंटेशन मैंने इस यानी कि वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश की। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा और मेक श्योर आप अदर देख लीजिएगा फिजिक्स के, उसके बाद बायोलॉजी, मैथ और मराठी का आपको मस्ट देखना है और इंग्लिश का, मराठी और इंग्लिश के दो दो पेपर सॉल्व करके देखिए। और डोंट वरी, आपका ओवरऑल मन में से फियर चला जाएगा और आप आउट ऑफ मार्क्स इंग्लिश और मराठी में ले सकते हो। आउट आउट ऑफ मार्क्स के अगल बगल भी मिल गया आपको तो आपका काम हो जाएगा, आपका जो परसेंटेज है वो बढ़ जाएगा। सो डोंट वरी. चलिए तो चलिए जल्द आपके लिए यहाँ पर जो केमिस्ट्री का है प्रीवियस ईयर जो पेपर हुए हैं उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है वो क्वेश्चन आपको निकाल के देने वाला हूँ। और हाँ, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर फाइनली आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे जो अदर पेपर है वह भी आप ओवरऑल उसको भी देख लीजिए, ठीक है।
तो चलिए गाइज नेक्स्ट वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जिसमें आपको only important question tick mark करके मिलेंगे और साथ में यहाँ पर अदर जो जो पेपर है उसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपका पैटर्न और आपके जो यहाँ पर वायरल क्वेश्चन पेपर है, तो आप सभी को यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे होंगे वीडियो, वो उस वीडियो को टिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा या फिर चैनल पर भी अवेलेबल है वहाँ पर भी जाइएगा। और हाँ, मस्ट प्रोबेबली आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर रहे हो क्योंकि आने वाले हर एक पेपर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए all the best for your board exam.